आजपासून टीव्हीवर शाळा भरणार आहे. सकाळी साडेसात ते दुपारी साडेतीन पर्यंत शाळा भरणार आहे. नियोजित बातम्यांची वेळ वगळता शैक्षणिक कार्यक्रमांचं प्रक्षेपण होणार आहे. पहिल्या टप्प्यात इयत्ता दहावीसाठी मराठी आणि इंग्रजी माध्यमांची शाळा भरवण्यात येणार आहे.
Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल IndiaBuddy में। स्टूडेंट्स, आप लोग ने तो वो न्यूज़ क्लिप देख लिया होगा जिसमें बोला गया है कि जो स्टूडेंट्स करंटली 10th standard में गए हैं एंड 12th standard में गए हैं, मतलब जिन्होंने 9th and 11th पास किया है, उनके स्कूल्स एंड कॉलेज आज से उनके एजुकेशन चालू हो जाएंगे। तो उसके बारे में तो आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है। लेकिन स्टूडेंट्स, आज जो मैं लेके आया हूँ यहाँ पे दो बड़ी इन्फॉर्मेशन है। एक है आपके 12th के बोर्ड एग्जाम के results and MHTCET related, and दूसरा है जो आपने एग्जाम फीस भरा है 10th standard के स्टूडेंट्स एंड 12th standard के स्टूडेंट्स बोर्ड एग्जाम के लिए, उसका क्या होने वाला है। तो चलिए स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ कि ये एक न्यूज़ आई है। ये न्यूज़ अगर आप देखोगे तो ये न्यूज़ कल आई है रात को नौ बज के फोर्टीन मिनट पे, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया कि पेरेंट्स बोल रहे हैं कि जो फीस भरी गई थी, जो बोर्ड एग्जाम के एग्जाम फीस के लिए 10th and 12th के लिए, उसको वापस किया जाए। लेकिन जो बोर्ड है वो बोल रहा है खर्च ज़्यादा है इसलिए हम उसको वापस नहीं कर सकते, एंड वो चीज़ खर्चा हो चुकी है, मतलब they have spended that things, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे इस तरीके से बोल दिया गया। तो यहाँ पे अगर आप देखते हो ये चीज़ मेंशन कर दिया गया है। यहाँ पे अगर आप मराठी में देख रहे हो तो यहाँ पे बोला खर्च झाले आहे, मतलब खर्चा हो चुका है। अब कई लोग थोड़ा टेंशन में है स्टूडेंट्स की क्या फीस थी कितनी। तो मैं एक चीज़ और बताता हूँ कि जो फीस होती है ना, उसमें बहुत सारे स्कूल्स अपना एडिशनल फीस ऐड करके उसमें बच्चों से वसूल कर लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे अगर आप देख रहे हो तो 10th standard के लिए 415 रुपये थे एंड 12वीं के लिए 430 रुपये थे। तो स्टूडेंट्स, आपको अगर आपके स्कूल ने इससे ज़्यादा पैसे लिए हैं तो आप स्कूल में जाके पूछ सकते हैं या कॉलेज में पूछ सकते हैं कि ऑफिशियली अमाउंट जो 12th का है वो 430 रुपीस है, या कहीं पे 500 ले लिए, कहीं पे 600 ले लिए, तो आप उनको पूछ सकते हो वो एडिशनल फीस किस चीज़ के लिए ली गई है। सिमिलरली 10th standard के लिए जो ऑफिशियल फीस बोली गई है एग्जाम की वो 415 रुपीस है। तो ये चीज़ को रिटर्न करने की बात की जा रही थी, बहुत लोग बोल भी रहे थे इसके ऊपर, हम भी फाइट करते, लेकिन इसमें सीधा बोल दिया कि हम नहीं दे पाएंगे, हमारा खर्चा हो गया। I don't know, board exam हुई नहीं, लेकिन खर्चा कहाँ पे हुआ पता नहीं। नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आप देखोगे सकाल न्यूज़ में आया है यहाँ पे 14 जून जो आज का ही डेट है, तो उदय सर ने यहाँ पे बोला गया कि वाइस चांसलर्स कमेटी होगी for degree admission decision after class 12th, ठीक है स्टूडेंट्स। तो वाइस चांसलर्स क्या होते हैं, जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज होती हैं उनके अगर आप देखोगे एक वाइस चांसलर होते हैं जो हेड होते हैं, जो जिनको चलाते हैं इस चीज़ को। तो आपको वो पार्ट जानने की जरूरत नहीं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि 12th standard के जितने भी लोग हैं उनके लिए बड़ी अपडेट क्या है कि उनको बोला गया है कि 12th के बाद जो होगा वो डिसाइड किया जाएगा कि एडमिशन कैसे करना है। तो अब क्वेश्चन ये भी अराइज हो रहा है कि CET एग्जाम होगा कि नहीं होगा, इसके ऊपर भी क्वेश्चन बना हुआ है स्टूडेंट्स। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे थोड़ा डिटेल में देख लीजिए स्टूडेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ पे बोला गया है the 12th exam.
Standard examination was cancelled by the school education department. School ने कैंसिल कर दिया। Therefore the CET for the first year admission should be taken for the first year admission of traditional courses, education experts are of the opinions. ठीक है, तो ये बोला जा रहा है कि जो एजुकेशन एक्सपर्ट्स है वो बोल रहे हैं CET लेना चाहिए, लेकिन however the decision will be taken only after the results and a committee of a vice chancellor of 13 university in a state will be formed, said the higher and technical education minister Uday Samant. ठीक है, तो यहाँ पे बोल दिया गया कि CET होगा कि नहीं होगा वो 12वीं के रिजल्ट के बाद डिसाइड किया जाएगा, आफ्टर अ कमिटी ऑफ 13 जो यूनिवर्सिटी से उनको। देखिए यहाँ पे आपको वो चीज़ बहुत क्लियरली मेंशन की गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। आप ये स्टेटमेंट को वापस पढ़ लीजिए, आपको समझ में आएगा। और मैं यही न्यूज़ का जो क्लिप, ये जो लिंक है, ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वापस इसको पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ तो ये कि CET होगा कि नहीं होगा उसके ऊपर भी डिसीजन जो है वो 12th के रिजल्ट के बाद आएगा। ठीक है, थोड़ा और हम इसको डिटेल में देख लेते हैं। यहाँ पे थोड़ी चीज़ें और मेंशन की गई है। यहाँ पे बोला गया है कि जो 10th का जो सीट, अ, पेपर कैंसिल हुआ तो उसके बाद ऑप्शनल CET आया 11th standard के लिए। तो इसीलिए कुछ लोग थोड़ा कंफ्यूज है कि जो ट्रेडिशनल कोर्सेज होगा, मतलब जहां पे हर साल CET होता है 12th standard के बाद, तो क्या उनके लिए CET होगा। अब इसमें भी ना दो टाइप के लोग हो गए। देखिए दो डिफरेंट स्ट्रीम आ गए यहाँ पे। इंपॉर्टेंट चीज ये देखिए, ये बताया गया कि दो डिफरेंट स्ट्रीम्स आ गए हैं यहाँ पे। तो पहला है जो पहले लोग बोल रहे there are two streams of opinion regarding the first year admission of the traditional courses. अब पहला कौन है, पहले लोग बोल रहे हैं कि CET होना चाहिए, ठीक है, जबकि दूसरे लोग बोल रहे हैं कि CET जो होगा वो कास्टिंग डाउट होगा ऑन रिजल्ट 12th standard के, मतलब उनको बहुत सारा डाउटफुल है। तो अब ओपिनियन यही है कि CET होने वाला है कि नहीं होने वाला है, इसका डिसीजन थोड़े 12th के, अ, रिजल्ट के बाद होने वाला है। अब कई लोग कंफ्यूज हो गए कि सर MHTCET नहीं हो सकता, देखते हैं क्या होता है आगे, हम और भी देखते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे बोला गया है कि जो प्रपोजल है, देखिए यहाँ पे उदय सर ने बोला है जो प्रपोजल है वो डिपार्टमेंट को भेज दिया गया बोथ साइड के लिए कि दोनों करना है नहीं करना है, क्या डिमांड है उसके ऊपर उन्होंने किया है। तो इसलिए वो बोल रहे हैं कि हम फिलहाल के लिए we are waiting for 12th standard के रिजल्ट का। अब रिजल्ट कब बनेगा 12th standard का, उसका जीआर आना बाकी है, लगभग आप मान के चलिए 2 हफ्ते में जीआर आएगा। ठीक है, जीआर आएगा तो वो बताएगा कि रिजल्ट कैसे बनने वाला है, फिर आपके कॉलेजेस उस पर काम करना चालू होंगे, फिर उसके बाद आपका रिजल्ट आएगा एंड तब उसके बाद डिसीजन होगा। तो आप समझ सकते हैं कितना लंबा, आज 14 जून हो चुका है, 2 हफ्ते के बाद जीआर आएगा, लगभग 2 हफ्ते के बाद तो मतलब एंड ऑफ this जून आएगा, फिर कॉलेजेस अपना रिजल्ट बनाएगा, वो जुलाई के मिड तक तो वैसे ही चीज़ें पहुंच गई, रिजल्ट आता है तो जुलाई एंड हो जाएगी। आप समझ काफ़ी पोस्टपोन, जो मैं आपको पहले बोलता था, देखिए इसलिए मैं बोलता हूँ IndiaBuddy जो भी आपको बोलता है वो 101% आगे करेक्ट होता है। ठीक है, अब यहाँ पे बोला गया है कि MHTCET का क्या जो है वो जुलाई में हो सकता है क्या, यहाँ पे ऐसा बोला गया, ठीक है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जुलाई में हो सकता है। अब आप सोचिए जब रिजल्ट ही नहीं बना 12th का तो MHTCET कैसा बोला। Although no decision has been taken yet about the 12th standard examination, the CET cell is planning to conduct the MHTCET examination for admission to vocational courses in, uh, in the state by the July 15. बोल रहे हम 15 जुलाई तक हम पेपर भी कंडक्ट करें। अरे 12वीं का रिजल्ट ही जीआर ही नहीं आया, रिजल्ट बनना नहीं चालू हुआ, रिजल्ट मिला नहीं, कमिटी बना नहीं, तो CET का एग्जाम कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ और भी है कि मतलब थोड़ा मिस प्लानिंग दिख रही है कि कहीं पे हम बात कर रहे हैं कि 12वीं के बाद हम डिसाइड करेंगे, कहीं पे हम बोल रहे हैं 15 जुलाई तक हम पेपर भी कंडक्ट कर लेंगे। अगर 15 जुलाई तक पेपर भी कंडक्ट करना है तो ऑफिशियली जो CET के जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुए वो खुद 15 जुलाई तक है, आपको मालूम होगा कि 15 जुलाई तक है। तो यहाँ पे वो कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि वोकेशनल कोर्सेज के जो एडमिशन है वो 15 जुलाई तक हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे बोला जा रहा है एफर्ट लिया जा रहा है, ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे एक चीज़ है, उदय सामंत जी ने बोला था कि MHTCET जो कंप्लीट होगा by the end of July in any cases, but वो थोड़ा मुश्किल लग रहा है कि ये चीज़ अब पॉसिबल हो सकती है, लेकिन होने को हो भी सकता है स्टूडेंट्स। आपको एक हफ्ते का ही टाइम देकर और बोला जाए कि चलिए सब रजिस्ट्रेशन हो गया, एक हफ्ते के बाद आपका एग्जाम है, ऐसा भी हो सकता है स्टूडेंट्स। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप हमेशा यूनाइटेड रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि बड़े बड़े अपडेट्स है स्टूडेंट, कब पलट जाएगा आपको पता नहीं चलेगा इस चीज़ के बारे में। तो पढ़ाई नहीं हुई तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, डिस्क्रिप्शन के लिंक्स में आप जाके पढ़ाई कर सकते हैं। आगे आपको CET के भी जो MHTCET है उनके भी टेस्ट सीरीज हम आपको फ्री में देने वाले हैं। जैसे हमने 10th के लिए चालू किया वैसे हम आपके 12th standard के लिए भी चालू करेंगे। सिर्फ थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए, पूरा हम आपको कोर्सेज बना के दे रहे हैं, सिर्फ आप वेट कर लीजिए। तो ये पूरा अपडेट था स्टूडेंट्स। तो हम पूरा समराइज कर दे तो जो भी आपने 10th and 12th के लिए बोर्ड एग्जाम की फीस भरी थी, एग्जाम फीस, वो आपको नहीं मिलने वाली, ऐसा बोर्ड बोल रहे हैं, इसमें ऐसा बताया गया। दूसरी चीज़ आपको बोला जा रहा है कि जो 13 यूनिवर्सिटीज़ है उनकी एक जो वाइस चांसलर है उनकी एक कमेटी बनेगी, वो डिसाइड करेंगे कि कैसे एडमिशन लेना है फॉर फर्स्ट ईयर के लिए, मतलब थर्टीन्थ वाला जो आपका क्लास होगा, क्लास 13, उसका एडमिशन कैसे होने वाला है। और वो भी डिसीजन कब होगा, वो भी बोर्ड एग्जाम के रिजल्ट के बाद, मतलब काफ़ी ज़्यादा डिले हो रहा है। साथ ही साथ CET होगी कि नहीं होगी इसके ऊपर भी डिसीजन 12th के रिजल्ट के बाद होने वाला है। तो पूरा ओवरऑल अगर आप देखा जाए तो आपको एक बड़ा सा क्वेश्चन मार्क आपके दिमाग में डाल के छोड़ दिया गया है। सो स्टूडेंट्स, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, IndiaBuddy आपके साइड से आपके लिए फाइट करेगा। मैं बस चाहता हूं कि आपका एक ओपिनियन लेना चाहता हूं कि आपके हिसाब से क्या है, MHTCET या जो 10th के बाद की CET है ये होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, या बोर्ड एग्जाम के जो फीस है वो रिटर्न होनी चाहिए कि नहीं। आप कमेंट कर दीजिए, आपके सर्वे को मैं यूज़ करूंगा और आगे मैं हायर अथॉरिटी से बात करने वाला हूँ। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद, जय महाराष्ट्र।